Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करेंगे हम एक्सरसाइज 10.1 से question number 4। Draw the front view, side view and top view of the given objects. यहाँ पे आपको कुछ ऑब्जेक्ट्स दे रखे हैं, ये इनका आपको फ्रंट व्यू ड्रॉ करना है, साइड व्यू ड्रॉ करना है और टॉप व्यू ड्रॉ करना है। सबसे पहले देखिए ए मिलिट्री टेंट, ये एक टेंट है। इस टेंट को आप तीन तरह से देख सकते हैं। जब आप फ्रंट से देखेंगे तो आपको ये दिखेगा, साइड से देखेंगे तो ये दिखेगा, और जब टॉप से दिखेंगे तो आपको ये दो फेस दिखाई देंगे उधर उधर। अब मैंने ये ड्रॉ करके रखे हुए हैं, इनके जो तीनों व्यूज़ हैं आप ज़रा ध्यान से देखना। देखिए जब फ्रंट से देखेंगे तो सिर्फ आपको ये ट्रायंगल ट्रायंगल दिखाई देगा और ये बीच की ये जो वर्टिकल लाइन है ये भी दिख जाएगी। तो ये इसका फ्रंट व्यू हुआ। जब साइड से देखेंगे यहाँ से तो ये थोड़ा सा आपको इस तरह से दिखाई देगा, ये हल्का सा पैरेललोग्राम टाइप का, ये इसका साइड व्यू है। जब टॉप से देखेंगे आप तो ये जो टेंट है इसकी एक तो ये वाली साइड दिखाई देगी और इधर वाली साइड भी दिखाई देगी। ये इसकी रूफ है ना, तो ऊपर से ये दोनों दिखाई देंगी आपको। ये इसका टॉप व्यू है। तो तीनों व्यूज हुए इसके। इसी तरह से सेकंड जो फिगर आप देख रहे हैं ये है एक टेबल की शेप। ये टेबल है, टेबल को फ्रंट से देखेंगे, देखिए ये इसके मैंने तीनों ड्रॉ किए हुए हैं। सबसे पहले इसके फ्रंट पे ही आप ध्यान दें, फ्रंट में ये लेंथ है, तो लेंथ में क्या होगा, ये थोड़ा सा लंबा होगा और ये इसके लेग्स हैं, तो फ्रंट व्यू इसका ये आएगा। इसके साइड व्यू में ये इसकी ब्रेड्थ है, लेग्स की लेंथ सेम रहेगी, बस इसकी चौड़ाई जो है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। ये इसका साइड व्यू है। जब टॉप से आप इसे देखेंगे तो टॉप से आपको ये बिल्कुल एक रेक्टेंगल की तरह का दिखाई देगा, क्योंकि ये रेक्टेंगुलर टेबल है, तो आपको ऐसे ड्रॉ कर देना है। चलिए इसके बाद फिगर देखिए अ नट, ये एक बट्टा है। अब इसे देखें आप, यहाँ पे पहले पढ़ें क्या लिखा हुआ है, फ्रंट, यानी यहाँ से आपको फ्रंट देखना है। जब आप इसका फ्रंट देखेंगे ना तो फ्रंट से आपको ये तीन फेसेस दिखाई देंगे, जैसे मैंने यहाँ पे ड्रॉ किए हैं। इसके छह फेस हैं, ये हेक्सागोनल है, इसके तीन फेस है। जब फ्रंट से आप देखेंगे तो आपको इसके तीन फेस दिखाई देंगे, एक तो बिल्कुल सामने वाला बिल्कुल पूरा दिखाई देगा और साइड वाले थोड़े से थोड़े से ऐसे दिखाई देंगे। और जब आप इसको साइड से देखेंगे ना, साइड से भी आपको ये तीन ही फेस दिखाई देंगे, एक बीच वाला पूरा दिखाई देगा और ये थोड़े से ऐसे एंगुलर टाइप में दिखाई देंगे। तो इसका फ्रंट व्यू और इसका जो साइड व्यू है ना वो बिल्कुल एक जैसा ही होगा। अब इसके टॉप पे देखिए, टॉप देना है इसको ऊपर से। जब ऊपर से आप इसे देखेंगे तो आपको इस तरह से दिखाई देगा, पूरी की पूरी छह फेसेस दिखाई देंगे, छह साइड्स इसकी पूरी दिखाई देंगी आपको, जो भी ऊपर है वो सारा एग्जैक्ट ऐसे दिखाई देगा। तो ये है इसका टॉप व्यू। चलो नेक्स्ट फिगर देखिए, अ हेक्सागोनल ब्लॉक। ये एक ब्लॉक है और हेक्सागोनल है ये। यहाँ पे फ्रंट लिखा हुआ है तो पहले फ्रंट ही देख लीजिए इसका फ्रंट व्यू कैसा होगा। जब आप इसे फ्रंट से देखेंगे तो पूरी की पूरी ये जो छह साइड्स हैं ये दिखाई देंगी, वन टू थ्री फोर फाइव, ये इसका फ्रंट व्यू है। अब आते हैं टॉप और साइड पे। इसका जो टॉप और साइड व्यू है ना वो बिल्कुल सेम होगा, दोनों व्यू एक जैसे होंगे। जब आप इसे टॉप से देखेंगे तो ये वाली जो साइड है ये आपको पूरी दिखाई देगी और ये जो दो साथ वाली हैं ये थोड़ी सी ऐसे झुकी हुई दिखाई देंगी। तो बीच में पूरा रेक्टेंगुलर दिखाई देगा आपको और दो साइड्स इसकी थोड़ी सी ऐसे साइड में दिखाई देंगी। अब जब इसे साइड से देखेंगे ना आप तो साइड वाली ये बिल्कुल जो बीच वाली है ये आपको पूरी दिखाई देगी और ये ऊपर वाली और ये नीचे वाली थोड़ी सी इस तरह से झुकी हुई दिखाई देंगी। तो ये इसके तीन व्यूज थे। चलो नेक्स्ट फिगर देखिए, और डाइज है। डाइज पे टॉप पे दो हैं काउंटिंग, फ्रंट पे तीन है और साइड पे एक है। तो जो डाइस होती है वो एक स्क्वायर की शेप की होती है, दिखेगा तो आपको स्क्वायर ही। अब ज़रा यहाँ से मैच करते हैं। देखिए ये फ्रंट व्यू कैसा होगा, फ्रंट व्यू होगा इसका, फ्रंट से आप देखेंगे तो यहाँ पे तीन डॉट दिखाई देंगी। तो जो तीन डॉट वाला जो फेस है ये आपका फ्रंट व्यू है। साइड में एक डॉट है, तो जिसमें एक डॉट है ऐसा स्क्वायर दिखाई देगा और एक डॉट दिखाई देगी जब आप इसको साइड से देखेंगे। और टॉप में, टॉप में दो डॉट है, तो ऊपर से देखेंगे आपको स्क्वायर दिखेगा और दो डॉट्स दिखाई देंगे। ये इसका टॉप व्यू है। नेक्स्ट फिगर देखिए, आ सॉलिड, इसको थोड़ा ध्यान से देखना। ये चलिए पहले व्यू देख लेते हैं इसका। ये देखिए फ्रंट देखिए, फ्रंट से जब देखेंगे ये वाले दो दिखाई देंगे आपको, और ये जो इसके ऊपर है इस तरफ ध्यान देना, लेफ्ट साइड में, लेफ्ट के ऊपर ये वाला एक स्क्वायर दिखाई देगा। तो दो तो ये देखेंगे और लेफ्ट में इसके ऊपर ये दिखेगा। ये इसका फ्रंट व्यू है। अब आइए साइड व्यू पे। साइड व्यू में जब साइड से देखेंगे एक तो ये वाला आपको फेस दिखेगा स्क्वायर, और एक इसके पीछे है ना जो दिखाई नहीं दे रहा, यहाँ पर है, ये दिखेंगे और ये बिल्कुल सीधे ऐसे दिखाई देंगे। और इनके ऊपर यानी जो अगला वाला है ना, अगले वाले के ऊपर एक बॉक्स और चढ़ा हुआ है, ये रहा, तो ये वाला फेस दिखाई देगा। तो ये ये वाला फेस है। तो जब साइड से देखेंगे तो आपको दो तो नीचे दिखाई देंगे और एक ऊपर दिखाई देगा उस तरफ। अब टॉप पे आइए। टॉप पे जब टॉप से आप देखेंगे तो लेफ्ट साइड पे मेरे पे ध्यान दीजिए, लेफ्ट साइड में आपको दो फेस दिखाई देंगे, एक तो ये वाला दिखेगा और एक ये वाला दिखेगा। तो ये मैंने लेफ्ट में इस तरह बनाई है दो, और राइट में इस तरफ यहाँ पे मेरी तरफ तो ये वाला फेस दिखाई देगा ये। तो जब टॉप से आप देखेंगे तो लेफ्ट में ऐसे तो दो ब्लॉक दिखेंगे आपको, और यहाँ पर एक ब्लॉक ये वाला दिखेगा। ये इसका टॉप व्यू है। तो किसी भी सॉलिड के आप व्यूज़ बना सकते हैं उसकी फिगर को इमेजिन करके, उसको ध्यान से देख के। तो इस क्वेश्चन में आपने यही सीखा किसी भी ऑब्जेक्ट का जो टॉप व्यू है, फ्रंट व्यू और वो जो साइड व्यू है वो हम कैसे एनालाइज करते हैं और उसको ड्रॉ करना आपने सीखा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।